तो हेलो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, हमने सर्कल एंड कॉनिक्स चैप्टर का दोस्तों क्वेश्चन एक्सरसाइज नंबर 7.2 के क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 8 तक के क्वेश्चंस देख लिए थे। आज का जो वीडियो यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर 12 तक के क्वेश्चन, 13 तक के क्वेश्चंस देखने वाले हैं, ठीक है। अब 12 में देखो दोस्तों थोड़े सारे सब क्वेश्चन है, तो उनमें से भी कुछ क्वेश्चंस लेंगे जो सिमिलर टाइप के क्वेश्चन है वो आप लोग ट्राई करना, उसमें से आप लोग का बेस मैं आप लोगों को क्लियर करवा दूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं ना सब स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR College पर। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अभी आपने मुझे मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो नहीं किया हो तो 97 अंडरस्कोर मंसूरी पे जाके आप सिंपली मुझे फॉलो कर सकते हैं कि बहुत सारे डाउट को कमेंट सेक्शन में पूछना, उसे वहां पर क्लियर करना आसान नहीं होता। तो सिंपली आप लोग क्या करेंगे, आपके डाउट मेरे साथ इंस्टाग्राम पे शेयर कर देंगे और मैं वहां पे आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो मैंने पहले ही बता दिया chapter number 7 circle and conic चल रहा है। Lecture number 4 exercise number 7.2 question number 9 से 13 देखेंगे। टॉपिक क्या चल रहा है देखो, कोनिक सेक्शन का इलिप्स वाला पार्ट चल रहा है, ठीक है। मैंने आप लोग कुछ बेसिक फॉर्मुलेस वगैरह लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन नहीं किए हुए थे, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा हुआ तो पिछले वीडियो को जाकर वहां पर देखें और उसको वहां पर समझ लें। तो आज के वीडियो में हम लोग ये सारी चीजों को तो थोड़ा सा देखेंगे, साथ ही साथ अपन एक और नई चीज देखने वाले जो हम लोग को देखना है टेंजेंट के बारे में, टेंजेंट टू the ellipse. तो कल जो पिछले वीडियो में था वहां पे मैंने कुछ फॉर्मुलेस वगैरह नहीं दिए थे, बस एक क्वेश्चन इसके ऊपर करवा दिया था, लेकिन आज मैं प्रॉपरली फॉर्मुला भी आप लोग को दे रहा हूं और उसी के ऊपर बेस आप लोग क्वेश्चन भी समझा रहा हूं। टेंजेंट टू the ellipse, एक इलिप्स है, इलिप्स को टच करके जाने वाली एक लाइन है, एक सिंगल पॉइंट पे टच करके जा रही होगी, उसको क्या बोलेंगे, टेंजेंट। तो ऐसे मल्टीपल टेंजेंट अपन क्या बना सकते हैं, इलिप्स के ऊपर बना सकते हैं। अब उस इलिप्स का, उस टेंजेंट का इलिप्स के ऊपर जो इक्वेशन होता है वो कुछ इस तरीके जाता है, दिया जाता है, y is equal to m x plus minus under root a square m square plus b square, इस तरीके से दिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया अपना क्या, ये हो गया हम लोग का दोस्तों, ये हो जाता है, इसको बोलते हैं हम लोग इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज मुझे आप लोग को बतानी है, जैसे कि यहाँ पर देखो अगर हम लोग क्वेश्चन में पूछता है कि गिवन जो इक्वेशन है, जो भी कोई भी इक्वेशन एक दिया रहेगा, हम लोग को पूछा जाएगा क्या वो हमारे एलिप्स को टेंजेंट है कि नहीं, वो हम लोग को पूछता है, तो वो कंडीशन भी अपने को पता होना चाहिए। जैसे मान लेते कि एक हमारा टेंजेंट जा रहा है, उस एलिप्स को टच करके जा रहा है, वो टच करके जा रहा है या नहीं जा रहा है, वो टेंजेंट है कि नहीं, उसका कंडीशन ये होता है c square is equal to a square m plus b square, ठीक है। क्या होता है, c square is equal to a square m square plus b square. मतलब देखो अगर मैं कंपेयर करूं आप लोग को सिखा दूं तो ये देखो y is equal to m x plus c के फॉर्मेट में है, तो ये देखो स्क्वायर रूट की जो वैल्यू है ना, स्क्वायर रूट में जो भी वैल्यू है वो c हो जाएगा, यानी कि स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो जो भी स्क्वायर रूट के अंदर value equal to c square, तो ये देखो वही लिखा है a square m square plus b square equal to c square लिखा हुआ है। समझ में आ रहा है दोस्तों? मैं फिर से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, हमारा फॉर्मेट क्या है, y is equal to m x plus c का फॉर्मेट है, ठीक है, y equal to m x plus c का फॉर्मेट है। अब जरा c की जगह पे देखो क्या लिखा हुआ है, c की जगह पे लिखा हुआ है दोस्तों c equal to A square m square plus b square. लेकिन जरा ए स्क्वायर एम स्क्वायर दोस्तों यहाँ पे मल्टीप्लाई प्लस बी स्क्वायर, यहाँ पे प्लस माइनस वैल्यू है। जब स्क्वायर लेंगे तब स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करेंगे तो c square is equal to a square m square plus b square. तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होगा तभी जाके हमारा क्या होगा, जो गिवन लाइन है वो क्या होगा, टेंजेंट होगा हमारे हमारे इलिप्स को। ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। और अगर वो लाइन हमारे इलिप्स को टेंजेंट हो चुकी है तब क्या होगा, तब होगा हम लोग को मिलेगा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हम लोग को दिया जाता है दोस्तों इस तरीके से x comma y equal to a square m upon c comma यहाँ पर क्या जाएगा बी स्क्वायर अपॉन सी। तो इस तरीके से आप लोगों को पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट भी मिल जाएगा। तो ये कुछ चीजें थी जो मैंने आप लोगों को भी समझे, अभी कुछ और भी चीजें समझा तो फिलहाल के लिए इसको गायब कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। ओके चलो इसको मैंने हटा दिया। अब यहाँ पे आ जाते हैं, अब पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट तो मिल जाएगा। अब इस पे जाते हैं, देखो पॉइंट पी, अभी समटाइम क्या होता है हम लोग को ना एक एक पॉइंट दिया होता है इलिप्स के ऊपर, कोई भी एक पॉइंट है, ठीक है, एक पॉइंट है, उसके ऊपर से हम टेंजेंट जा रहा है, तो ये P का जो कोऑर्डिनेट बनेगा ना किसके टर्म में दोस्तों, थीटा के टर्म में। अब थीटा क्या है दोस्तों, थीटा होता है, हम लोग उसको बोलते हैं दोस्तों इसेंट्रिक एंगल। तो ये थीटा जो है ना, जो सेंटर के साथ वो अगर लाइन जोड़ा जाएगा तो थीटा होता है। तो अगर वो थीटा एंगल अपन अज्यूम करते हैं, यहाँ पे फिलहाल के लिए थीटा पर अज्यूम कर लेते हैं, तो यहाँ पे मैंने वही अज्यूम किया हुआ है। पॉइंट पी है जो एक्स कॉमा वाई है, उसको हम लोग अगर किसमें लिख रहे हैं, थीटा के टर्म में लिख रहे हैं, तो वो थीटा के टर्म में कुछ इस तरीके से कोऑर्डिनेट बनेगा a cos theta one comma b sine theta one, ये याद रख लेना, a cos theta one comma b sine theta one, इस तरीके से अपना अपना क्या बन जाता है दोस्तों, ये बन जाता है हमारा कोऑर्डिनेट्स। अब अब हम लोग को निकालना है हमारा equation of tangent in terms of this coordinates. अब आप लोग को पता है देखो x, ये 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 भी एक कंडीशन होता है जिसको हम लोग टेंजेंट का इक्वेशन इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, x into x one upon a square plus y into y one upon b square equal to one. बस x1 and y1 को रिप्लेस कर दो किसके साथ, a cos theta and b sin theta। जब a cos theta आएगा तो देखो एक a एक a कैंसिल, तो यहाँ पे बच गया x cos theta 1 upon a, b sin theta 1 यहाँ पे पुट करेंगे तो एक b एक b कैंसिल हो जाएगा, y1 गायब, y into sin theta 1 b equal to 1। ये भी हमारा क्या होता है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। जब भी हम लोग को थीटा के बारे में बोला रहेगा, मतलब कि इसेंट्रिक एंगल के बारे में बोला रहेगा, तब ये इक्वेशन का हम लोग को इस्तेमाल करना, ठीक है। अब अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये जो मैं भी बताने जा रहा हूँ, locus of point of intersection of tangent. अब सर्कल के मान लेते हैं कि हमारा इलिप्स है, इलिप्स के ऊपर कभी कभी बहुत सारे टेंजेंट्स जाते हैं, तो दो टेंजेंट अगर किसी पॉइंट पर टच करके जा रहे हैं तो उस पॉइंट मतलब उसका हम लोग को लोकस ऑफ पॉइंट निकालना है। समझ में आ रहा है? दो टेंजेंट ऐसे करके इलिप्स को टच कर रहे हैं, इलिप्स को मतलब इलिप्स को टच कर रहा है और खुद भी एक जगह पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो उसका लोकस ऑफ पॉइंट क्या होगा, उसका पॉइंट के लोकस क्या होगा। लोकस आप लोग को मैंने बताया था कलेक्शन ऑफ पॉइंट, इसको बोलते हैं अपन लोकस। तो वो पर्टिकुलर पॉइंट पे जब हम लोग एक्स की वैल्यू पुट करेंगे तो वहां पे हम लोग को वाई की वैल्यू मिल जाएगी, आप लोग कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। तो अलग अलग पॉइंट पे अलग अलग कोऑर्डिनेट्स मिलेंगे, तो उस कोऑर्डिनेट का हम लोग को लोकस निकालना है, उस कोऑर्डिनेट का हम लोग को पाथ निकालना है। वो कैसे निकालेगा अभी मैं आप लोग को समझाता हूँ। ये इक्वेशन ले लिया y is equal to m x plus minus under root a square m square plus b square, a square m square plus b square हमारा क्या इक्वेशन ऑफ टेंजेंट है, ठीक है, समझ में आ गया। सपोज हमारा ये टेंजेंट पास हो रहा है एक पॉइंट से, एक पॉइंट ले लिया x one comma y one से पास हो रहा है, पास हो रहा है, तो बस यहाँ पे पुट कर दो y one is equal to m x one plus minus under root a square m square plus b square. ये सही जा रहे हैं अपन। अब इसको यहाँ पर ले लेता हूं तो y one minus m x one plus minus under root a square m square plus b square. इतना क्लियर हो गया। अब दोनों साइड में क्या कर दूंगा, स्क्वायरिंग कर दूंगा। जैसे ही स्क्वायर करूंगा तो यहाँ पर प्लस माइनस गायब, यहाँ बचेगा y one minus m x one का स्क्वायर। और जब भी हम लोग स्क्वायर करें तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों का जो स्क्वायर होता है वो पॉजिटिव में ही मिलता है, तो ये दोनों गायब। यहाँ मिल जाएगा रूट में a square m square plus b का स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल होगा। यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे देखो a minus b whole square का फॉर्मूला फिट होगा, यानी कि a square minus two into a into b, यानी ए की वैल्यू अपन वाई वन पकड़ते हैं, बी की वैल्यू अपन एक्स वन एम पकड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, प्लस बी का स्क्वायर, तो बी का स्क्वायर यानी कि एम एम एक्स वन का होल स्क्वायर, यानी कि एक्स वन का स्क्वायर और एम का स्क्वायर। ये समझ में आ गया। ये लेफ्ट हैंड साइड को अपन एक्सपांड कर दिया। सिमिलरली राइट हैंड साइड को भी अपन देखते हैं, स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल करेंगे, यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, a square m square plus b का स्क्वायर, ठीक है। सबको इक्वल टू ये साइड ले लेंगे, देखना अभी क्या होगा। सबको यहाँ पे लूंगा तो y one square minus two y one x one m और यहाँ पर प्लस एक्स वन का स्क्वायर एम का square minus a square m square plus b का स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा वहां पर जीरो, ठीक है। अब हम लोग को क्या करना मालूम है, इस इक्वेशन को कन्वर्ट करना है हम लोग को क्वाड्रेटिक फॉर्म में, जहां पे हम लोग का वेरिएबल होगा दोस्तों उसको पकड़ेंगे अपन m, क्योंकि y1 जो एक कोऑर्डिनेट पॉइंट है और यहाँ पर x1 भी क्या एक कोऑर्डिनेट पॉइंट है। A और b भी क्या होते हैं, कुछ वैल्यूज होते हैं। हम लोग को a मतलब क्या, मेजर एक्सिस का जो लेंथ होता है वो a होता है और b मतलब क्या, माइनर एक्सिस का होगा वो लेंथ होगा। उसके अकॉर्डिंगली हम लोग यहाँ पे वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करते हैं। A और b मिल जाएगा, बस हम लोग को समझ में आएगा m जो है यहाँ पर हम हमारे वेरिएबल जैसे काम करेगा। इसमें और इसमें क्या करेंगे अपन m को कॉमन निकालेंगे, और जैसे अपन m को कॉमन निकालते हैं दोस्तों तो क्या बनेगा दोस्तों, ध्यान देना यहाँ पर m को कॉमन निकालेंगे तो हो जाएगा x1 square minus a square bracket के बाहर m square. तो यहाँ पर लिखता हूँ x1 का स्क्वायर माइनस a का स्क्वायर m का स्क्वायर, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पर क्या होने वाला है अभी गौर करना, x1 square minus a square m square, ठीक है, ये समझ में आया। इसके बाद क्या होगा दोस्तों, देखो m वाला टर्म उठाओ तो ये देखो ये वाला टर्म है m वाला, यहाँ पे लिख दो माइनस टू वाई वन और यहाँ पर लिखूंगा x1, यहाँ पे m लिख दो, ठीक है। x1 y1 m लिख सकते हो या फिर y1 x1 एक ही बात है। और लास्ट में देखो क्या क्या चीजें बच गई, देखो y1 square बच गया और यहाँ पर क्या बच गया, b square बच गया। तो यहाँ पर लिखो दोस्तों प्लस y1 का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर, जिसमें कोई भी m का टर्म नहीं, इक्वल टू जीरो। अब जरा गौर किया जाए तो a x square plus b x plus c के फॉर्मेट में आ गया। अब ये क्या बन गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जब भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्मेट में कुछ भी आ जाएगा उसके दो रूट्स निकलते हैं, राइट। अब हम लोग यहाँ पे दो चीजें देखेंगे, एक एक प्रोडक्ट ऑफ रूट और दूसरा होता है सम ऑफ रूट। उसका इस्तेमाल हम लोग को होने वाला है, इसलिए हम लोगों ने सब डिराइव किया। अब आप लोग सोच रहे हैं ये सब आता कहाँ से, इसलिए मैंने पूरा पूरा का पूरा पाथ बता दिया कहाँ से आता है, तो मैंने यहाँ पर आप लोग क्लियर कर दिया हुआ है। तो m one dot m two और एक होता है m one plus m two. पहले m one plus m two निकालते हैं। M one plus m two आप लोग को मैथमेटिकली पता है वो क्या होता है, माइनस बी बाय ए होता है, ठीक है। क्या होता है, माइनस बी बाय ए। तो यहाँ पर देखा जाए तो बी की जगह पे क्या है दोस्तों, minus two y one x one. अब यहाँ पर जैसे माइनस पुट करूंगा तो माइनस माइनस कैंसिल, क्या हो जाएगा two y one x one या x one y one upon a. A की वैल्यू क्या है दोस्तों, ए is what, x one का square minus a square, x one का स्क्वायर माइनस ए। क्लियर हो गया। Similarly m one dot m two product of product of slope. अब देखो दो हमारे पास दोनों टेंजेंट के स्लोप हम लोग को ये दे रहा है, m1 दे रहा है एक टेंजेंट का स्लोप, m2 दे रहा है दूसरे टेंजेंट का स्लोप। तो m1 डॉट m2 क्या हो जाएगा, c upon a, that is equal to c upon a हमारा फॉर्मूले के हिसाब से होता है, ठीक है। अब c की वैल्यू क्या है यहाँ पर, y1 का स्क्वायर प्लस यहाँ पर क्या b स्क्वायर अपॉन में यहाँ पर क्या हो जाएगा a का स्क्वायर, यानी x1 का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर। तो ये आप लोग को याद रखना है, हर बार क्वेश्चन में ये पूरा पूरा सॉल्व करते हुए नहीं बैठना है। m1 m1 plus m2 is equal to what, two x one y one upon x x square minus a square. M one dot m two is equal to what, y one square plus b का स्क्वायर अपॉन में x one square minus a square. ये याद रखेंगे। देखो कुछ तो भी गड़बड़ हुआ है मुझे ऐसे, हाँ यस दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पर इस चीज को खींचा, देखो ध्यान देना, यहाँ पर जैसे इस चीज को खींचा तो ये क्या होना चाहिए, माइनस होना चाहिए था। देखो यहाँ पे माइनस नहीं किया मैंने, गलती से प्लस लिखा हुआ है, तो ये मिस्टेक आप लोग भी एग्जाम में करेंगे, इस पे ध्यान देना, ये माइनस में आने वाला, ठीक है दोस्तों। तो गौर करना, ये भी माइनस में आएगा, इसको मैं यहाँ पे जरा ले लेता हूँ, हटा देता हूँ इसको यहाँ से, ठीक है, यहाँ पे आ जाए दोस्त। यहाँ पर भी देखो क्या हो जाएगा, ये भी माइनस में हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अपन ने वो वैल्यू पुट करी हुई, बस इन सबको हम लोग यहाँ से गायब कर देते हैं। तो होप समझ में आया रहेगा मैंने क्या मिस्टेक करी थी, जो आप लोग को यहाँ पर क्लियर हो गई रहेगी। बी स्क्वायर यहाँ पर प्लस में तो यहाँ पे लेंगे तो माइनस में, तो दोनों टर्म माइनस में लिखना बहुत ज्यादा जरूरी था, वो अपन ने मिस कर दिया था, उसके अकॉर्डिंगली हम लोग का फॉर्मूला रेडी हो गया। तो m one dot m two क्या हो जाएगा, y one square minus b square upon में x one square minus a square. M one plus m two क्या हो जाएगा, two x one up y one upon x square minus a square. याद रख लो दोस्तों, ये बहुत ही काम की चीज है, फॉर्मूला नोट कर लो चाहिए तो। अब इसका इस्तेमाल हम लोग आगे वाले क्वेश्चन में करने वाले हैं, ठीक है। हर बार हम लोग क्वेश्चन में ये सॉल्व करते हुए नहीं बैठेंगे, बस इसको हम लोग याद कर लेंगे और सिमिलरली हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो याद रखना आप लोग को। यहाँ तक क्लियर हो गया दोस्तों, नोट कर लिया इसको आप लोगों ने, ठीक है, बहुत बढ़िया। अभी आप लोगों को मैं कुछ और चीजें बता दूं, जैसे कि मान लेते हैं कि दो टेंजेंट जो हमारे हैं वो दोनों एक दूसरे को क्या परपेंडिकुलर है। जब परपेंडिकुलर होता है तो कंडीशन क्या बनता है, परपेंडिकुलर स्लोप के लिए m1 multiply by m2, दो स्लोप जब रहेंगे परपेंडिकुलर तो उन लोग के बीच में स्लोप का रिलेशन होता है क्या दोस्तों, माइनस वन, ये रिलेशन होता है। तो बस अब आपने क्या करना है, m1 डॉट m2 की जगह माइनस वन पुट करना है। यहाँ पर क्या था, y1 स्क्वायर माइनस बी का square upon x one square minus a का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, इधर पर जाएगा तो minus one multiply by x one square minus a का square equal to y one square minus b का स्क्वायर, तो minus x one square plus a square y one square minus b square. चलो सबको यहाँ पे यहाँ पे फिर तो ये इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो x x one square plus y square हो जाएगा, वाई वन स्क्वायर, ये इधर जाएगा ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा a square plus b square. तो इस तरीके से हमारा कंडीशन बन जाता है जब जब जो दो दो लाइन रहेंगी या फिर दो टेंजेंट रहेंगे एक दूसरे को क्या रहेंगे, परपेंडिकुलर रहेंगे, राइट एंगल रहेंगे। तो यहाँ पर देखो एक ये टेंजेंट है, इसको मान लो टी वन नाम दिया, ये दूसरा टेंजेंट टी टू है, किसको, हमारे एलिप्स को, दोनों क्या एक दूसरे को 90 डिग्री बना रहे हैं। तो उस टाइम पे उस टाइम पे दोस्तों हमारा क्या बनता है दोस्तों, ये इस तरीके से कंडीशन बनता है क्या, x one square plus y one square is equal to a square plus b square. ये हम लोग को देता है लोकस ऑफ पॉइंट। समझ लो मैंने यहाँ पर y1 की वैल्यू पुट कर दी, अकॉर्डिंगली मुझे x की वैल्यू भी मिल जाएगी। तो बस बहुत सिंपल होता है लोकस ऑफ पॉइंट को निकालना जब दो स्लोप क्या होते हैं, दो टेंजेंट क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। अब आप लोग गौर करेंगे नहीं यहाँ पे कि मैंने एक सर्कल बनाया हुआ, दिख रहा है आप लोग को ये सर्कल, ये सर्कल दिख रहा है आप लोग को। अगर ये सर्कल इस परपेंडिकुलर लाइन के पॉइंट में से पास हो रहा हो, क्या बोल रहा फिर से समझो, अगर ये सर्कल इस परपेंडिकुलर लाइन और सेंटर क्या हो इसका, ये एलिप्स का सेंटर हो, जब ऐसे करके पास हो रहा होगा तो वैसे सर्कल को अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, ऐसे सर्कल को बोलते हैं हम लोग डायरेक्टर सर्कल। क्या बोलते हैं, डायरेक्टर सर्कल। वो कहां से पास होगा, दो परपेंडिकुलर स्लोप के इंटरसेक्शन वाले पॉइंट से पास होगा। ये क्लियर हुआ। अब उसी तरीके से एक और चीज होती है, मान लेते हैं कि अब ये देखो ये क्या हमारा एक इलिप्स है, इलिप्स का ये क्या है पॉइंट, ये मेजर एक्सिस है। अगर कोई भी कोई भी सर्कल अगर मेजर एक्सिस में से पास हो रहा है, किसमें से पास हो रहा है, मेजर एक्सिस में से पास हो रहा है, ठीक है, और सेंटर क्या हो उसका, इलिप्स का सेंटर हो, तो वैसे इलिप्स को अपन क्या बोलते हैं मालूम है दोस्तों, वैसे इलिप्स को अपन बोलते हैं ऑक्सिलरी सर्कल, सॉरी ऐसे सर्कल को अपन क्या बोलते हैं, ऑक्सिलरी सर्कल। तो ये क्या हो गया, ऑक्सिलरी सर्कल। तो दो चीजें मैंने आप लोग को बता दी, ऑक्सिलरी सर्कल भी बता दिया और दूसरा बता दिया डायरेक्टर सर्कल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स जो आप लोग के दिमाग में होना चाहिए, समटाइम क्वेश्चन में पूछ लेते हैं और अपने को पता नहीं होता है कि ऑक्सिलरी सर्कल कौन सा है और अपना ये वाला सर्कल कौन सा है, कौन सा डायरेक्टर सर्कल कौन सा है। अब इसेंट्रिक पॉइंट मैंने आप लोग को थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया, कोई भी इलिप्स के ऊपर एक पॉइंट कंसिडर करेंगे, सेंटर के साथ जो भी वो एंगल बना रहा है उसको बोलते हैं अपन इसेंट्रिक एंगल या फिर थीटा भी बोल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने आप लोग को बेसिक चीजें यहाँ पर एक्सप्लेन कर दी जो आप लोग को यहाँ पर इस्तेमाल होने वाली है आज के क्वेश्चन में और आगे आने वाले जो वीडियो उसमें भी आपको इस्तेमाल होने वाला है ये सारी चीजें। तो फटाफट से इसको समझ लेना, अच्छे से एक बार लिख लेना, सॉल्व कर लेना। जो मैंने यहाँ पर एक चीज़ आप लोग को सॉल्व करवाई, ये वाली चीज़, ये चीज़ मैंने जो आप लोग को यहाँ पर अभी सॉल्व करवा ली, इसको एक बार अच्छे तरीके से देख लेना क्योंकि समटाइम्स ये क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए भी बोलता है। यहाँ तक क्लियर हो गया, चलिए एक्सरसाइज पे बढ़े, ठीक है, okay. So that line 8x plus y equal to 17 touches the ellipse x square plus 4y square equal to 17, find the point of contact. हमें शो करना है कि ये जो लाइन है हमारे इस एलिप्स को टच करके जाता है। क्या करके जाता है, टच करके जाता है। बैड टच नहीं दोस्तों, गुड टच। आप लोग को नाइन्थ सेवन्थ एट्थ में जब होंगे तो आप लोग को गुड टच बैड टच सिखाया गया रहेगा। तो यहाँ पे बैड टच कुछ नहीं होता दोस्तों, यहाँ पर टच करके जा रहा है यानी कि वो टेंजेंट की तरह बिहेव कर रहा है, वो अपने को प्रूव करना है। तो हम लोग को सबसे पहले हम लोग एलिप्स का इक्वेशन लिख लेते हैं, x square plus four y square equal to seventeen, seventeen से डिवाइड कर दो, x square upon seventeen plus four y square upon seventeen equal to one, यानी कि x square upon seventeen plus y square upon seventeen upon four equal to one is what equation of ellipse. जब कंपेयर करेंगे इसको तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवनटीन, जो x square upon a square comma plus y square upon b square, तो बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवनटीन अपॉन फोर।
आप लोग चाहे तो ए की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से मत करो क्योंकि वैल्यू अपन डायरेक्टली स्क्वायर के टर्म में पुट कर देंगे। तो इस तरीके से अपन ने क्या कर लिया, हम लोग ने ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट कर ली, ए और बी मिल गया। अब उसी के अकॉर्डिंगली अपन आगे बढ़ेंगे, हम लोग हमारे नीड के हिसाब से और भी चीज़ों को फाइंड आउट करेंगे। जैसे कि जैसे क्या हम लोग हमारे दूसरे इक्वेशन के ऊपर गौर करेंगे, वो क्या है हमारे पास x square sorry eight x plus y equal to seventeen, eight x plus y equal to seventeen. इसका इस्तेमाल करके अपन दो चीज़ें फाइंड आउट करेंगे। पहली जो चीज़ होगी वो होगी एम यानी कि स्लोप, और दूसरी जो चीज़ होगी वो होगी सी यानी कि वाई इंटरसेप्ट। तो कैसे निकालेंगे इसको, y equal to m x plus c के फॉर्म में लेके जाते हैं। यहाँ पे जाएगा तो क्या जाएगा, minus eight x plus seventeen. Compare करेंगे तो m की वैल्यू कितनी हो जाएगी, y is equal to m x plus c से कंपेयर करेंगे तो m की वैल्यू एट हो गई एंड c की वैल्यू कितनी होगी सेवनटीन। ठीक है, c कितना हो गया हमारे पास सेवनटीन। तो ये दोनों वैल्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट। अब मैंने बताया था कि कोई भी लाइन इलिप्स को टेंजेंट है कि नहीं वो टेस्ट करना है तो आप लोग को एक कंडीशन याद रखना पड़ेगा। वो कंडीशन क्या है दोस्तों, वो कंडीशन है हमारा दोस्तों बहुत simple, c square is equals to a square m square plus b square. नहीं याद, चलो मैं अभी फिर से याद करा देता हूँ। देखो यहाँ पर ये रहा, c square is equals to a square plus m square, ये कंडीशन होता है। क्या होता है कंडीशन, फॉर what condition की हमारा जो लाइन है वो इलिप्स को टेंजेंट है कि नहीं, तो उसका कंडीशन होता है। तो इसको यहाँ पर अपन अप्लाई कर रहे हैं, तो ये अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले ये चेक करना हो रहा है कि नहीं सेटिस्फाई, तो एलएचएस ले लो, वो क्या हमारे पास सी का स्क्वायर। अब सी की वैल्यू कितनी सेवनटीन, सेवनटीन का स्क्वायर कितना हो जाए, कुछ तो गलत हो रहा है, एक बार देख लो, y is equal to m x plus c, y की वैल्यू सही है क्या आपने लिखी वो भी देख लो, uh, ठीक है एट वाई, ओके हाँ देखा यहाँ पे थोड़ा सा मैंने गलत इक्वेशन लिख दिया, eight y plus x equal to seventeen है। यहाँ पर देखा छोटी सी गड़बड़ हुई है, क्या आएगा यहाँ पे eight x plus y equal to seventeen, उसके अकॉर्डिंगली हमारा वैल्यू भी चेंज होने वाला। चलो eight x plus y equal to seventeen लिख दो, eight y plus x is equal to seventeen. देखा समटाइम्स अपना विजन ही काम आ जाता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है समझना, क्योंकि समटाइम अपन घाई घाई में क्वेश्चन रॉन्ग लिख देते हैं। तो eight y plus x equal to seventeen हो गया। जब इसको यहाँ पे लेके जाऊंगा तो eight y is equal to minus x plus seventeen हो गया। ठीक है, अब एट से डिवाइड कर दो, y is equal to minus x by eight plus seventeen upon eight हो गया। ये हमारा इक्वेशन बन गया, y is equal to m x plus c. अब कंपेयर करेंगे तो m की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस वन अपॉन एट और c की वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवनटीन अपॉन एट। अब करेक्ट है दोस्तों, क्वेश्चन देख लिया दोस्तों। इस तरीके से हम लोग को क्या मिल गया दोस्तों, m और c की वैल्यू भी मिल गई। अब c की वैल्यू इसमें पुट करते हैं तो c की वैल्यू कितनी सेवनटीन अपॉन एट का होल स्क्वायर, सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन, एट का स्क्वायर कितना सिक्सटी फोर। यहाँ पे एल एच एस हमें मिल गया two eighty nine upon sixty. ये क्लियर हो गया। अब जैसे अपन ने एल एच एस को निकाला वैसे अपन आर एच एस पे भी बढ़ सकते हैं बहुत इजीली दोस्तों। ठीक है, बहुत इजीली अपन आर एच एस को भी निकाल सकते हैं। आर एच एस क्या है, आर एच एस है हमारे पास, देखो दोस्तों ये क्या है, a square m square plus b square m. चलो ए स्क्वायर, ए की वैल्यू, ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है हमारे पास सेवनटीन, सेवनटीन डालेंगे वहां पे, मल्टीप्लाई बाय एम की वैल्यू कितनी है दोस्तों एम स्क्वायर, एम स्क्वायर यानी कितना माइनस वन अपॉन एट का स्क्वायर। ये समझ में आ गया। सिमिलरली बी की स्क्वायर ढूंढो कहाँ पे, ये रहा सेवनटीन अपॉन फोर, तो यहाँ पे पुट कर दो सेवनटीन अपॉन में फोर।
इतना क्लियर हो गया। स्क्वायर जैसे ही लेंगे अपन, जैसे स्क्वायर करूंगा मैं तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा वन और यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटी फोर, यहाँ पे सेवनटीन अपॉन फोर है। बेस सेम नहीं है तो फोर को सिक्सटी फोर बनाने के लिए अपने को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सिक्सटीन से। सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर दो तो देखो यहाँ पर सिक्सटी फोर हो गया और ऊपर क्या गया seventeen plus seventeen multiply by sixteen. मैं थोड़ा प्ले करूंगा, मतलब थोड़ा अच्छे तरीके से खेलने की कोशिश करूंगा। सेवनटीन को कॉमन निकालूंगा, वन प्लस सिक्सटीन अपॉन में sixty four, one plus sixteen seventeen, seventeen multiply by seventeen कितना हो जाएगा टू एटी नाइन अपॉन में सिक्सटी फोर। और यहाँ पे हम लोग को आर एच एस कितना मिल गया जो हम लोग को चाहिए था, एल एच एस के बराबर। तो L H S R H S equal है, that means हमारा कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। और जब कंडीशन सेटिस्फाई हो गया that means हमारा जो लाइन है, लाइन क्या है दोस्तों, eight y plus x equal to seventeen is tangent to the circle, tangent to the ellipse. Ellipse को क्या है वो टेंजेंट। अब इलिप्स को जब टेंजेंट होगा तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालने कहा गया अपने को, तो अपन निकालते हैं। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट कैसे निकालते हैं, point of contact x comma y वो कैसे मिलेगा दोस्तों, बहुत सिंपल है। यहाँ पर याद रखना आप लोग को a square m with negative sign upon में सी कॉमा, यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों दूसरी पॉइंट, यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे पुट करेंगे बी स्क्वायर अपॉन में सी। बस वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करो, आंसर निकालो। ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी दोस्तों हमारे पास सेवनटीन, एम की वैल्यू कितनी minus one by eight upon में सी, सी हमारे पास कितना दोस्तों, सी हमारे पास था seventeen by eight comma b square की वैल्यू कितनी दोस्तों एक बार चेक कर लेते हैं, बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हमारे पास सेवनटीन अपॉन फोर, डालेंगे यहाँ पर सेवनटीन अपॉन में, और इसकी वैल्यू कितनी दोस्तों सेवनटीन अपॉन में एट। चीज़ों को कैंसिल करते हैं, seventeen seventeen cancel, eight eight cancel, minus minus plus one, तो यहाँ पे मिल गया one. Seventeen seventeen cancel, four one जा फोर टू जा टू, ऊपर चला जाएगा तो कितना आ जाएगा one comma two are the coordinate of point of intersection. तो इस तरीके से पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल गया। इस तरीके से पिछले वाले स्लाइड में हम लोग क्या मिल गया दोस्तों कि हमारा कंडीशन है तो सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो ऐसे चार क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में। पहला मैंने उस दिन करवा दिया था, दूसरा आज अपन ने किया, इसके जस्ट बाद एक और क्वेश्चन है वो आप लोग ट्राई करना। अब इसी के ऊपर बेस्ड चौथा क्वेश्चन है जहां पे अपने को बोल दिया हुआ है कि ये हमारा टेंजेंट है, आप लोग को एक वैल्यू फाइंड आउट करनी। चलो उसको देखते हैं वो कैसे करेंगे। सेम टाइप का क्वेश्चन यहाँ पर देखो, एकदम एग्जैक्टली सेम टाइप का क्वेश्चन शायद मैं मिस कर गया हूँ क्या, हाँ देखो सेम क्वेश्चन है। क्या बोला, फाइंड के, के फाइंड आउट करना, सेम टाइप का क्वेश्चन है, बस बोल दिया क्वेश्चन में हम लोग क्या कि ये जो है इसको टच कर रहा है, टच कर रहा है मतलब कंडीशन सेटिस्फाइड है। कौन सा condition, B C square is equals to a square m square plus b square, ये कंडीशन हमारा क्या सेटिस्फाइड है। बस इसको कंपेयर करेंगे, वैल्यूज को इसमें पुट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या दिया हुआ है, nine x square plus sixteen y square equal to one forty four. आपकी नजरों को अगर धोखा ना हो तो हम लोग को ये समझ में आ गया दोस्तों कि ये जो इक्वेशन दिया हुआ है इलिप्स का इक्वेशन है। वन फोर्टी फोर से डिवाइड कर दो, नाइन एक्स स्क्वायर अपॉन में one four four plus sixteen y square upon में one four four equal to one. Nine one जा नाइन सिक्सटीन जा सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन नाइन जा, तो x square upon sixteen Y square upon nine equal to one, ये हो गया इक्वेशन ऑफ एलिप्स, जिससे हमें ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी मिल गई सिक्सटीन एंड बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी मिल गई नाइन, क्योंकि अपन ने इसको कंपेयर करा किससे, x square upon a square plus y square upon b square equal to one से कंपेयर कर लिया। अब इस इक्वेशन कंपेयर करते हैं, three x plus four y equal to क्या हुआ है के, सॉरी इक्वल टू के नहीं हुआ है, वो हुआ है plus k equal to zero है। अब इसको अपन कन्वर्ट करेंगे y is equal to m x plus c के फॉर्म में, इसको इधर ही पे रखो, बाकी सबको वहां पे भेज दो, तो four y equal to minus three x minus k, divide कर देंगे फोर से, तो y is equals to minus three upon four x minus k upon four. एक बन गया इक्वेशन ऑफ इसके फॉर्मेट में, तो m की वैल्यू कितनी आ गई minus three upon four, k की वैल्यू कितनी आ गई, सॉरी k की वैल्यू नहीं, c की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, ये c होता है, तो y is equal to m x plus c में क्या माइनस के अपॉन फोर। तो ये हो गया हमारा इक्वेशन और ये हमारे वैल्यूज आई। किस इसको किससे कंपेयर किया, y equal to m x plus c से, ठीक है। अब इतना समझ में आ गया, बस आप लोगों को क्या करना है, कंडीशन में पुट कर देना। तो कंडीशन हमारा हम लोग को पता है क्या है दोस्तों, कंडीशन कंडीशन क्या है दोस्तों, c square is equals to a square m square plus b square. Values जो है हमारे पास सारे वैल्यूज है, एम भी है, सी भी है, ए भी है और सब चीज सब की सब सारी चीजें हैं। सी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, सी हमारे पास एक माइनस के अपॉन फोर, इसको स्क्वायर ले लेंगे। ए हमारे पास कितना है, ए स्क्वायर ढूंढो, ए स्क्वायर हमारे पास सिक्सटीन है, एम स्क्वायर हमारे पास माइनस थ्री अपॉन फोर का स्क्वायर हो जाएगा। बी स्क्वायर हमारे पास क्या है, बी स्क्वायर हमारे पास यहाँ पर है नाइन, तो यहाँ पर पुट कर देंगे नाइन, ठीक है। चलो देखते हैं फटाफट से कैसे होगा। सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, प्लस में आ जाएगा तो sixteen multiply by nine upon sixteen plus nine, sixteen sixteen cancel, nine plus nine कितना हो जाएगा एटीन, और यहाँ पर के का स्क्वायर कितना हो जाएगा के स्क्वायर अपॉन में सिक्सटीन, ठीक है। इसको यहाँ पे भेज देंगे तो k square is equal to eight multiply eighteen multiply by sixteen, k square equal to two multiply by nine multiply by sixteen. ऐसा क्यों थोड़ा अभी आप लोगों को समझेगा। जब मैं स्क्वायर रूट लूंगा दोस्तों तो मुझे दो वैल्यू मिलेगी के की, क्या मिलेंगी, दो वैल्यू, क्योंकि जब भी स्क्वायर रूट ले तो प्लस और माइनस में वैल्यू मिलता है। तो यहाँ पर k square equal to plus minus under root में टू इंटू यहाँ पर क्या आ जाएगा two into nine multiply by sixteen. As we will know, as as सभी को पता हुआ है कि नाइन का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है आ, कितना होता है दोस्तों, थ्री होता है, तो प्लस माइनस थ्री, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट कितना था फोर, अंडर रूट में कितना बच गया टू, टू का स्क्वायर रूट हमें पता नहीं, और के स्क्वायर की वैल्यू थोड़ी निकली है, ये के की वैल्यू निकली क्योंकि अपने स्क्वायर रूट लिया हुआ है। तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, के मिल जाएगा और के मिल जाएगा, तो के की वैल्यू कितनी मिल गई प्लस माइनस ट्वेल्व रूट टू। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था जो मेरे हिसाब से अभी ये भी आप लोगों को क्लियर हो गया रहेगा, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आई रहेगी। तो फटाफट से इसको नोट कर लेंगे, फटाफट से हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी देखना है, थर्टीन भी देखना है, चलो सारे बहुत सारे क्वेश्चन देखना है।
ओके, इतना नोट कर लिया। फिर ट्वेल्थ वाले पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ठीक से रीड करेंगे तो हम लोग को बहुत सारी चीजें यहीं पर क्लियर हो जाएगी। Find the equation of the tangent to the ellipse. हमें क्या फाइंड करना है? Equation of tangent find out करना है। अब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट कौन से एलिप्स को? X square upon five plus y square upon four equal to one, passing through the point two comma minus two. हम लोग को equation of tangent find out करना है जो हमारे किससे पास आ रहा हो, पास हो रहा हो, वाई मतलब एलिप्स को टच करके जा रहा हो और पॉइंट हम लोग को दिया हुआ टू कॉमा माइनस टू, इसको टच करके जा रहा हो। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हमारे गिवन एलिप्स के साथ इसको कंपेयर कर लेंगे। गिवन एलिप्स हमारे पास क्या दिया हुआ उसको देख लेते हैं एक बार। इसको मैं एक बार ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो x square upon five y square upon four equal to one, इससे कंपेयर करके सबसे पहले a square equal to five ले लेता हूँ और b square equal to four ले लेता हूँ। ये दोनों वैल्यू बहुत काम की रहती है, इसको ले लिया मैंने। ओके, आगे मुझे क्या दिया, पॉइंट्स दिए हुए। पॉइंट मुझे क्या दिया दोस्तों, टू कॉमा माइनस टू, तो मैंने लिख देता हूँ एक्स कॉमा वाई के लिए फिलहाल के लिए मान के रख लेता हूँ। एक्स वन वाई वन भी मान सकते हैं, एक्स वाई मानता हूँ फिलहाल के लिए। अब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट कैसे दिया जाता है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, ठीक है, क्या दिया जाता है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हम लोग को पता है। देखो ध्यान देना, y is equals to m x plus c का formula, m x plus minus under root, यहाँ पर क्या था a square m square plus b square. ये क्लियर होगा क्या, देख लो एक बार। ये हमारा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट मैंने आप लोग को बताया था स्टार्टिंग में ही। बस इसमें क्या करना है, वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करना। अब देखो देखो यहाँ पर सब कुछ है लेकिन m नहीं है, तो इसके हेल्प से अपन m फाइंड आउट करेंगे। देखो यहाँ पर y हम लोग यहाँ से लिख लेंगे, x हम लोग कहाँ से लिख लेंगे, x यहाँ से लिख लेंगे। देखो y और x मिल गया। हम लोग m की वैल्यू छोड़ दो, रुक जाओ, उसके बाद a स्क्वायर बी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से लिख देंगे। चलो फटाफट से पुट करते हैं। सबसे पहले y की वैल्यू कितनी है, माइनस टू, ठीक है। y की वैल्यू कितनी है दोस्तों, माइनस टू। जरा मैं चेंज करता हूँ इसको, यहाँ पर लिखता हूँ minus two equal to m की वैल्यू कितनी है, m हमारे पास नहीं है, x हमारे पास है कितना दोस्तों, वो है टू, प्लस माइनस लिखता हूँ इसको, अंडर रूट वैसे रखता हूँ। यहाँ पर आ जाएंगे ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी, ए स्क्वायर नोट फटाफट से, a square is equal to five, यहाँ पे एम स्क्वायर वैसी, बी स्क्वायर हमारे पास कितना है दोस्तों फोर, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया। इतनी सारी चीज़ें क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है। अब इसको वहां पर लेके जाऊंगा तो ये हो जाएगा minus two minus two m equal to plus minus under root five m का स्क्वायर प्लस फोर। रूट को गायब करना है तो स्क्वायरिंग करूंगा, स्क्वायरिंग करूंगा बोथ साइड। जैसे स्क्वायरिंग करूंगा दोस्तों ये प्लस और ये माइनस गायब, तो squaring on both side, squaring on both side, तो आप लोग को पता है बोथ द साइड जब स्क्वायर लूंगा तो क्या जाएगा माइनस टू माइनस यहाँ पर क्या आएगा टू एम इसका whole square equal to plus minus under root five m square plus four इसका होल स्क्वायर। यहाँ पर देखो एक चीज मैं आप लोग को बता दूं, देखो दोनों में माइनस कॉमन है, यहाँ पे मैं समझा रहा हूँ, आप समझना। जैसे माइनस कॉमन निकाल दूंगा टू प्लस टू एम इसका होल स्क्वायर होगा और नेगेटिव नंबर का स्क्वायर जो होता है पॉजिटिव हो जाता है। तो मैं सिंपली इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, कैसे, देखो ध्यान दो, यहाँ पर मैं इसको उठा के यहाँ पर लेके जाता हूँ।
तो मैं वैसे लिख दूँ, चलेगा। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, इसके बाद ध्यान देना, यहाँ पर हो जाएगा प्लस माइनस गया, यहाँ पे बच जाएगा five m square plus negative का स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा और a plus b whole square का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, a square plus two into a into b, two into two into m, तो यहाँ पे टू टू फोर, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाय एट। देखो कैसे होगा, two into two multiply by two m, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर हमारा वैल्यू, यहाँ पर वैल्यू आ जाएगा, देखो मैं डायरेक्टली लिखता हूँ, ध्यान देना, ये हो जाएगा four plus eight m plus four m का स्क्वायर। एक्सपांशन समझ में आया दोस्तों, a square plus two into a into b, two into a into b, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा एट एम हो जाएगा, और फोर एम स्क्वायर समझ में आ गया रहेगा मेरे हिसाब से, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Five m square plus four, सबको उठा के वहां पे लेके जाओ तो five m square minus four m square, उसके बाद माइनस एट एम, उसके बाद देखो दोस्तों कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई, एक बार वो भी चेक कर लो, अगर गड़बड़ हुई रहेगी तो अपने को ऑब्वियसली समझ में आ जाएगा। तो ये प्लस फोर है, इस साइड आएगा तो minus four equal to zero, ये चला गया। अब five m square minus four m square one m square, यहाँ पर लिखता हूँ m square minus eight m equal to zero, common निकालेंगे m, m minus eight equal to zero, तो एम की दो वैल्यूज मिल जाएंगे, एम इक्वल टू जीरो और m minus eight equal to zero, यानी कि एम इक्वल टू एट, दो वैल्यूज मिल गए। हम लोग क्या फाइंड करना है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। तो हम लोग को पता है इलिप्स के ऊपर हमेशा दो टेंजेंट्स बनते हैं, अगर एक अगर एक एक ही चीज के लिए बात की जाए तो इलिप्स के ऊपर जब भी हम लोग कंपेयर करेंगे तो दो टेंजेंट को माना जाता है, तो उन दोनों टेंजेंट का अपन क्या निकालेंगे, इक्वेशन निकालेंगे। देखो पहले बार हम लोग स्लोप ले लेंगे m इक्वल टू जीरो और दूसरे बार में हम लोग स्लोप लेंगे m is equal to eight. Points हमारे पास क्या है, देखो पॉइंट हमारे पास है टू कॉमा माइनस टू, पॉइंट हमारे पास यहाँ पर भी क्या है टू कॉमा माइनस टू है। तो हम लोग पॉइंट हमारे पास दिया हुआ है, स्लोप हमारे पास दिया हुआ है, तो बाय स्लोप पॉइंट फॉर्म हम लोग क्या निकालेंगे, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। तो हमारा इक्वेशन टेंजेंट क्या बनता है, formula m into x minus x one equal to y minus y one. Value को पुट करते हैं, m वैसे रखो, m की value zero, x multiply by x one कितना है two, y minus of minus two कितना हो जाएगा, ये तो गायब ही हो जाएगा, गायब ही हो गया, तो माइनस ऑफ माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो y plus two equal to zero हमारा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, पहले टेंजेंट का इक्वेशन बन गया। दूसरे के पास जाएंगे, यहाँ पर भी सेम फंडा, m into x minus x one, x one की वैल्यू क्या, अब देखो हमारे पास m भी है, सेम फॉर्मूला अप्लाई करो, वहां पर m की वैल्यू कितनी है दोस्तों एट है, m की वैल्यू कितनी है हमारे पास एट है, तो eight into x minus x one, x minus two equal to y minus of minus one, y minus y one minus of minus plus two हो जाएगा। तो चलो यहाँ पर सॉल्व कर देंगे, eight x minus sixteen equal to y plus two, सबको यहाँ पे ले लो eight x minus y sixteen, यहाँ पे आ जाएगा minus eighteen equal to zero is the equation of tangent. तो दो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आ गए, पहला है y plus two equal to zero, दूसरा है eight x minus y minus eighteen equal to zero, and that is your solution. तो इसको अपन इस तरीके से सॉल्व क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में हम लोग को स्लोप का कुछ भी मेंशन किया हुआ नहीं था। अब समटाइम्स हम लोग क्या बोल देगा, भाई स्लोप ले ले भाई, स्लोप तेरे को मैं फ्री में दे रहा हूँ, उस टाइम पे हम लोग डायरेक्टली कर लेंगे। अब स्लोप फ्री में मिल रहा है मतलब डायरेक्टली नहीं बोलेगा भाई m equal to one by two या फिर जो भी दिया हुआ है, वो डायरेक्टली कभी नहीं बोलेगा। हम लोग को हमारे अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से समझना होता है। अब मैं आप लोग को समझा देता हूँ, जब भी दो पैरेलल लाइन होती है ना, पैरेलल लाइन, पैरेलल लाइन का स्लोप सेम होता है, सबको पता है, दो पैरेलल स्लांटिंग लाइन है, दोनों का ढलान सेम होगा, पैरेलल लाइन का स्लोप सेम होता है। परपेंडिकुलर लाइन के स्लोप के बीच में क्या रिलेशन होता है, m1 multiply by m2 is equals to minus one. ये दो कंडीशन आपके दिमाग में होने चाहिए। चलो फटाफट से इसी के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। दोनों कंडीशन मैंने आप लोगों को बताया। अब यहाँ पे देखो, अब देखो सेकंड और थर्ड तो एग्जैक्टली जो पहला क्वेश्चन सॉल्व किया ना, एग्जैक्टली सेम फंडे के ऊपर बेस्ड है, तो आप लोग कर लेना। अब मैं बढ़ता हूँ डायरेक्टली फोर्थ वन पर, सेकंड थर्ड आ जाएगा, फोर्थ वन पे बढ़ता हूँ। हम लोग को दिया हुआ इक्वेशन ऑफ एलिप्स दिया हुआ x square plus four y square equal to nine दिया हुआ है। इसको सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके जाता है, x square upon nine plus four y square upon में नाइन इक्वल टू वन, यानी कि x square upon nine plus y square upon nine by four equal to क्या हो जाएगा वन। जहां से हम लोग को ए स्क्वायर की वैल्यू मिल गई नाइन एंड बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी मिल गई नाइन अपॉन फोर। तो मेरे हिसाब से ये आप लोग को समझ में आ गया रहेगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, दो चीजें अपन ने फाइंड आउट कर ली। अब हम लोग क्या दिया हुआ देखो क्वेश्चन में बोला हुआ है, इसका जो इसके ऊपर जो टेंजेंट बन रहा है और लाइन क्या है, इस लाइन को पैरेलल है, वो अपने को पता करना है। तो हम लोग के पास ये लाइन दिया हुआ है, इसके हिसाब से पहले सबसे पहले स्लोप निकाल लेते हैं। तो नाउ हमारे पास two x plus three y minus five equal to zero ऐसा बोल दिया हुआ है, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके जाने से अच्छा डायरेक्टली फॉर्मूला मेथड भी पता है। फॉर्मूला क्या बोलता है, डायरेक्टली अगर फॉर्मूला से करना है तो फॉर्मूला बोलता है कि m is equal to minus a by b होता है। अच्छा, इससे अच्छा आप लोग y equal to m x plus c में फॉर्मेट में भी लेके जा सकते हैं। देखो यहाँ पर थ्री वाई को वैसे रखता हूँ, सबको वहां पे लेके जाता हूँ, minus two x plus five divide कर दूंगा तो y is equal to minus two by three x plus five upon three, three से डिवाइड कर दिया, m की वैल्यू कितनी आ गई minus two by three, okay, और ये कितने आ गए, ये आ गया आ, c की वैल्यू, c की वैल्यू कितनी आ गई फाइव बाई थ्री, तो m भी मिल गया और c भी मिल गया, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, देख लो एक बार अच्छे तरीके से। यहाँ तक की चीज़ें आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो चुकी होंगी, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा आप लोग को ए और बी निकालने में, ठीक है। अब अपन बढ़ेंगे हम लोग हमारे इक्वेशन ऑफ किसके ऊपर, टेंजेंट के ऊपर, sorry equation of tangent. Equation of tangent का फॉर्मूला क्या होता है, देखो बहुत सिंपल है, y is equals to, ठीक है, y is equals to what, बहुत सारे बहुत सारे बच्चों को ये फॉर्मूला पता है। क्या फॉर्मूला होता है, mx plus minus under root a square m square plus b square, ये होता है कि नहीं होता है, ठीक है, a square m square plus b square, बस यहाँ पे वैल्यूज को रिप्लेस करना है। Y मैं वैसे ही रखूंगा क्योंकि सॉरी y हमारे पास, हाँ y इक्वेशन बनाना है, क्या बनाना है, फाइंड द, क्या क्वेश्चन में क्या बोला, equation of tangent, equation of tangent बोला, दैट मींस हम लोग का x और y एग्जिस्ट करना चाहिए, तो यहाँ पर x और y एग्जिस्ट कर रहा है, तो x और y की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने ऐसा कुछ है ही नहीं, तो x y वैसे ही रखो। M की वैल्यू हमारे पास कितनी है दोस्तों, माइनस टू अपॉन थ्री, तो यहाँ पे लिख दो माइनस टू अपॉन थ्री, ठीक है। X वैसे ही रहेगा, x के बाद क्या करेंगे हम लोग रूट के अंदर वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करेंगे, प्लस माइनस ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है नाइन, एम स्क्वायर हमारे पास कितना है दोस्तों टू अपॉन थ्री, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस टू अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है हमारे पास नाइन अपॉन फोर।
ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब स्क्वायर लेंगे, स्क्वायरिंग जैसे ही करेंगे यहाँ पर देखना क्या हो जाएगा, y is equals to minus two upon three x plus minus under root यहाँ पर nine four by nine plus nine upon four. ठीक है, यहाँ तक सही है। ये नाइन ये नाइन को मैं कैंसिल कर देता हूँ। ठीक है, अब इसको यहाँ पर क्या दूँ, यहाँ पर क्या है माइनस में, यहाँ पे आएगा तो minus two upon three x का क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। इधर पे क्या प्लस वाई पहले से ही है, इक्वल टू प्लस माइनस वैसी रूट के अंदर four plus nine upon four बच गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फोर फोर ज़ा sixteen, sixteen plus nine twenty five upon four, तो स्क्वायर रूट के अंदर ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर आ गया। और ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर यानी क्या हो जाएगा two x by three plus y equal to, जैसे ही आएगा सॉल्व कर लो दोस्तों, two x by three plus y equal to plus minus five by कितना हो जाएगा टू। अब देखो पूरे इक्वेशन को मैं पहले थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, उसी के साथ साथ पूरे इक्वेशन को मैं टू से भी मल्टीप्लाई करूंगा। अब थ्री से जैसे मल्टीप्लाई करूंगा, जैसे थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा हूं इसको थ्री से और टू से भी, थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा थ्री थ्री कैंसिल, टू से मल्टीप्लाई किया तो फोर एक्स हो गया। तो एक्जैक्टली मैं अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करूँ ताकि ये बेस के नंबर्स गायब हो जाए, इसको मल्टीप्लाई करूंगा टू और थ्री से तो कितना जाएगा सिक्स वाई, और इसको टू और थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा टू टू कैंसिल थ्री बच गया, थ्री फाइव से fifteen, and that is the equation of tangent. तो दो इक्वेशन मिला देखो दोस्तों, पहला मिल गया four x plus six y equal to fifteen और दूसरा मिल गया four x plus six y equal to minus fifteen is what equation of tangent. इसको भी फटाफट से नोट कर लेना, बहुत सिंपल क्वेश्चन था जो आप लोग को यहाँ पर ये भी क्लियर हो चुका हुआ, आसान था मेरे हिसाब से, इसमें कोई दिक्कत नहीं। सिमिलर फंडा बट कंडीशन अलग, फंडा सेम कंडीशन अलग। कंडीशन में क्या बोला हुआ, ये हमारा एलिप्स है तो five x square plus nine y square, nine y square आएगा दोस्तों इक्वल टू फोर्टी फाइव। ठीक है, इसको मैं फोर्टी फाइव से डिवाइड कर देता हूँ तो five x square upon forty five plus nine y square upon forty five equal to one, यानी x square upon nine y square upon five equal to one. Imply ये करता है ए स्क्वायर की वैल्यू नाइन हो गई एंड बी स्क्वायर की वैल्यू फाइव हो गई। कैसे हुआ, x square upon a square plus y square upon b square से कंपेयर कर दिया। ये तो बहुत सिंपल है, यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया। कंडीशन क्या है, अब एक टेंजेंट ऐसा निकालना है जो क्या हो हमारे गिवन, इसको क्या हो, इसको क्या हो टच करके जब टेंजेंट हो, और दूसरा इस लाइन को क्या हो परपेंडिकुलर हो। तो इसका स्लोप मैं निकाल लेता हूं पहले। तो slope of line, slope of line इसका निकालना है three x plus two y plus seven equal to, तो y equal to m x plus c में लेके जाओ या फिर इसको कंपेयर कर दोगे ना आप लोग, m is equal to minus a by b होता है, तो a की वैल्यू यहाँ पर कितनी है थ्री, b की वैल्यू कितनी है टू, तो आप लोग डायरेक्टली भी निकाल सकते हो। तो m की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस थ्री बाई टू। आप लोग y is equal to m x plus c के फॉर्मेट में लेके जाकर चेक कर लो, आप लोग को यही आंसर मिलेगा। अब इसका स्लोप आया, हम लोग को निकालना है इसी को एक परपेंडिकुलर लाइन का स्लोप। तो since since tangent is perpendicular, tangent is परपेंडिकुलर है, perpendicular to line three x plus two y plus seven equal to zero. Perpendicular that means मैं अगर अज्यूम करता हूँ जो मेरा टेंजेंट है उसका स्लोप को मैं पकड़ लेता हूँ एम वन, तो m one into m equal to minus one हो जाएगा। तो परपेंडिकुलर लाइन के बीच का स्लोप का रिलेशन होता है m one multiply by m two equal to minus one. मैंने मेरे टेंजेंट के स्लोप को पकड़ा एम वन, मेरे गिवन इक्वेशन गिवन इक्वेशन के स्लोप को पकड़ा एम, वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे, सॉल्व कर देंगे। एम वन वैसे रखो, यहाँ पे पुट कर दो minus three by two, okay equal to minus one. जैसे सॉल्व करेंगे तो एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू अपॉन थ्री। बस मेरे हिसाब से ये चीज़ें क्लियर है। आपके पास क्या है दोस्तों, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और फाइव है, आपके पास एम है। आप लोग इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल सकते हैं। Y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, y is equal to what, equation of tangent का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, आ, यार मैं भूल जाता बार बार, लेकिन देख लेता हूँ फटाफट से। y equal to m x plus c वाला format, yes, y is equal to m x plus minus under root b square minus four a c वाला फंडा, तो ए स्क्वायर एम स्क्वायर यहाँ पर क्या आ जाएगा प्लस बी स्क्वायर। बस वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना, आंसर निकालना है। तो y वैसी, m की वैल्यू कितनी two upon three x plus minus under root a square की वैल्यू कितनी है नाइन, एम स्क्वायर की वैल्यू टू अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कितना फाइव का, फाइव का वैल्यू, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो, टू अपॉन थ्री फिलहाल वैसे ही रखता हूँ, एक्स में वैसे रखता हूँ प्लस माइनस, इसको सॉल्व करते तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू, देखो यहाँ पर टू का स्क्वायर फोर, थ्री का square nine, nine nine cancel, four का स्क्वायर, इधर टू का स्क्वायर फोर और यहाँ पे फाइव, ठीक है यहाँ तक ओके। अब इसको उठा के मैं यहाँ पर लेके जाऊंगा तो क्या जाएगा minus two upon three x plus y equal to plus minus, ये कितना जाएगा नाइन, स्क्वायर रूट ऑफ नाइन कितना होता है थ्री। अब इस थ्री को मेरे को गायब करना है नीचे से, तो पूरे इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करता हूँ तो जाएगा minus two x plus three y और equal to plus minus nine, ठीक है। इस तरीके से आप लोग का इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बन जाएगा। तो ये आप लोग का फाइनल आंसर है, आप लोग इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। बहुत सारी जगह आप लोग देखेंगे तो आप लोग को ये प्लस में दिख रहेगा, ये माइनस में दिख रहा रहेगा। अगर उसको आप लोग को वैसे लिखना है तो वैसे भी लिख सकते हैं, इसको प्लस कर दो तो टू एक्स हो जाएगा, इसको माइनस कर दो माइनस थ्री वाई हो जाएगा, इक्वल टू प्लस माइनस को उल्टा करना पड़ेगा, हम लोग को लिखना पड़ेगा माइनस प्लस नाइन, मतलब जब हमारा प्लस रहेगा एक्स का वैल्यू तो ऊपर वो माइनस में आएगा और माइनस में रहेगा तो प्लस में आएगा। ये कंडीशन आप लोग को समझ में आना चाहिए। तो बहुत सिंपल था, तो इस तरीके से आप लोग इसको लिख सकते हैं और बहुत ही सिंपल सोल्यूशन होता है ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना और इसमें कोई दिक्कत भी नहीं आती। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी आप लोग ने डन कर दिया। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन को भी देख लो। Find the equation of the locus of a point, ठीक है, the tangent form to the ellipse three x square plus five x square equal to fifteen are right angles. अब इसको मैं अगर करना चाहूँ तो बहुत लेंदी भी कर सकता हूँ और चाहे तो मैं कुछ स्टेप्स में भी कर सकता हूँ। लेंदी करना होगा तो सबसे पहले आप लोगों को लिखना पड़ेगा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होता है, m x sorry y is equal to m x plus minus under root b square minus b sorry b क्या है यहाँ पर वैल्यू क्या थी, a m square plus b square.
ये था। इसको पूरा सिंप्लीफाई करना, let point x one y one लेके पूरा सिंप्लीफाई करना है। कैसे, जैसे यहाँ पर मैंने करवाया, देखो एग्जैक्टली सेम फंडे से पूरा सिंप्लीफाई करेंगे तो आप लोग को दो रिलेशन मिलेगा, एक ये वाला एक ये वाला। अपन उठाएंगे ये वाला m one dot m two, पूरा तरीके से सॉल्व करने के बाद, हाँ दोस्तों पूरा मान लो कि आपने पूरा सॉल्व कर दिया इसको, सॉल्व करने के बाद आपने कुछ इक्वेशन मिला, इक्वेशन के बाद आपने क्या लिखा, m one dot m one dot m two की वैल्यू लिखी। अब m one dot m two क्यों लिखा, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में बोला हुआ है कि दो टेंजेंट है, देखो क्या बोला हुआ है, दो टेंजेंट क्या है, राइट एंगल है। क्या बोला हुआ है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट जो है टेंजेंट दोनों क्या है, राइट एंगल है। राइट एंगल मतलब परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर का फंडा जब भी दो स्लोप परपेंडिकुलर होंगे तो दोनों का स्लोप का रिलेशन क्या होता है, minus one. But we know, हमें क्या पता है m one dot m two की वैल्यू कितनी होती है दोस्तों, वो अपने को पता है। क्या फॉर्मूला है हमारे पास, y square y one square, y square भी लिख सकते हो, y square minus b square upon में x square minus a square, इस तरीके से लिख सकते हो। अब m one dot m two की वैल्यू माइनस वन लिख दो, minus one is equal to y square minus b square upon x square minus a square. Simplify कर देंगे, ये इधर जाएगा, सॉल्व करेंगे तो हम लोग को कुछ ऐसा इक्वेशन मिलता है, x square plus y square equal to a square plus b square. Solve किया था मैंने पिछले थोड़ी देर पहले, देखो आप लोग को पूरा सॉल्व करके दिखाया था, मिल गया। बस इसको इसमें वैल्यू पुट कर दो। अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ, three x square plus five y square equal to fifteen दिया हुआ है। इसके हेल्प से ए स्क्वायर और बी स्क्वायर की वैल्यू फाइंड आउट करो, इसमें पुट कर दो। तो थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में fifteen plus five y square upon में fifteen equal to one, x square upon में फाइव, वाई स्क्वायर अपॉन में three equal to one, therefore a square की वैल्यू मिल गई फाइव, बी स्क्वायर की वैल्यू मिल गई थ्री। पुट कर दो इसके अंदर, हमारा आंसर आ गया। क्या आ गया, therefore x square plus y square equal to a square की वैल्यू कितनी है, फाइव प्लस थ्री, यानी कितना होगा x square plus y square equal to eight मिल गया, and that is our required solution. तो इस तरीके से अपन ने क्या फाइंड कर दिया, equation of locus of tangent to the ellipse, जो क्या है दोनों भी राइट एंगल है। इस तरीके से आप लोग निकाल सकते हैं। तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो मैंने आप लोग को आज समझाए हैं, आपको होप समझ में आ गए रहेंगे। ट्राई करना है इसको एटलीस्ट दो से तीन बार सॉल्व करने के लिए, और कहीं भी डाउट कहीं भी दिक्कत रहेगा तो आप लोग को मैंने पहले ही आप लोग को मैंने क्या दे दिया, मेरा इंस्टाग्राम आईडी प्रोवाइड करवा दिया हुआ है, कमेंट सेक्शन आपके पास अवेलेबल है, वहां पे आप लोग आपके डाउट पूछ सकते हो और डेफिनेटली मैं आप लोग का रिप्लाई जरूर से जरूर करूंगा। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, होप सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर अपन क्या करेंगे इसके आगे वाले क्वेश्चन देखेंगे। तब तक के लिए stay tuned and good bye.